तो दोस्तों, ये हमारी कहानी का वो किस्सा है जब हम दोनों ने प्लान किया एक Night Out. वैसे तो Night Out एंड Camping का प्लान हम दोनों बहुत टाइम से कर रहे थे, बट कभी पूरा नहीं कर पाए। तो फाइनली आज वो दिन था जब हम Night Out पर जाने वाले हैं। तो हमारी कहानी के इस किस्से में Camping का एक्सपीरियंस लेने के लिए हमने 3 लोकेशन सेलेक्ट करी, जिसमें से पहली लोकेशन जैतक फोर्ट नाहन, और जिस पर हमारा एक पूरा व्लॉग है। दूसरी लोकेशन मिनी वाटरफॉल नियर नाहन है। तो इन दोनों लोकेशन में वाटरफॉल वाली लोकेशन को ग्रीन सिग्नल मिला और हम निकल पड़े नाहन की ओर। बट जैसे ही नाहन पहुंचे, ड्यू टू सम रीजंस हमारे प्लान कैंसिल हो गए और फिर हम दोनों घर वापसी आ गए और Night Out नेक्स्ट नाइट के लिए प्लान करा गया। और इसके बाद आती है हमारी थर्ड लोकेशन।
चलो निकालो जल्दी सामान, सनसेट होने वाला है, जल्दी चलो।
लेट हो गया, जल्दी करो
इसको डालने के लिए कुछ नहीं लेकर ऐसे उठा लेना
पूरी पैकिंग के साथ आए भैया हैं।
पूरी पैकिंग के साथ। तो चलें फिर, चलो फिर आ रहा दीक्षु, आ जाओ जल्दी।
let's go.
तो हम लोग निकल पड़े अपनी Camping के लिए, Night Out के लिए, पूरे सामान के साथ, फुल ऑन तैयारी। चीड़ के है जो पत्ते होते हैं, बछालो बोलते हैं, बहुत ज़्यादा है जिसमें चलना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, स्लिपरी काफ़ी। हमारे साथ हमारा भाई भी है दीक्षु, छोटा भाई हमारा। तो इधर ऊपर एक पॉइंट है, वहाँ पे जाके अपना टेंट वगैरह लगाएंगे जल्दी से जल्दी सनसेट से पहले। और डिनर भी बनाना है तो लकड़ियाँ वगैरह भी इकट्ठी करनी पड़ेगी। फाइनली हम अपनी लोकेशन में पहुँच गए हैं। आज हमारा नाइट का स्टे यहीं पे होगा, इस ब्यूटीफुल लोकेशन पे।
तो अभी अपना टेंट तो लग चुका है, डन।
डन।
और अब बनाएंगे खाना, बनाएंगे यहाँ पे।
खाना,
सबसे पहले बनाएंगे यहाँ पे आग जलाने के लिए, जिसके ऊपर हम यहाँ पे बर्तन वगैरह भी लेके आए हैं, उनको रख के बनाएंगे। तो करते हैं लकड़ियाँ इकट्ठी।
लकड़ियाँ कर लेते हैं इकट्ठी।
सनसेट तो हो चुका है कंप्लीट, अभी लकड़ियाँ इकट्ठी करते हैं और खाना बनाते हैं टाइम से, अंधेरा होने से पहले।
और अपने साथ हमारा भाई दीक्षु भी है, तो दीक्षु आ जा, से हेलो तो सब ऑल।
छोटा भाई, अपना छोटा भाई दीक्षु है। हाँ
Hi guys.
<laughs>
<laughs> इस पे आ जाएगा। हाँ वहाँ पे नहीं आ रहा था ना, वहाँ पे नहीं आ रहा था।
हमने इतना बढ़िया नहीं किया था।
नहीं आ रहा है तो नहीं। तो अभी अपना चूल्हा तो हो चुका है रेडी यहाँ पीछे। अभी चाय बनाएंगे, सबसे पहले चाय पीते हैं, फिर उसके बाद खाना बनाते हैं पूरा।
तो अब हो रही है चाय पीने की तैयारियां और हमारे Akshay भैया जी चाय बना रहे हैं।
चाय पियेंगे,
तो जय श्री गणेश करके चूल्हा जला दिया जाए।
जलाते हैं। यार ये तो खराब तो नहीं था, ठंडा था इसमें।
इतना पानी वेस्ट। छलनी है अपने पास?
छलनी नहीं है यार ऐसी।
शिट। खूब खाद आने देना ना, उसके बाद बैठ जाती है वो। Akshay तो आया भी हाफ पैंट में है। बेटे अगर मच्छर खाए ना
मच्छर कहाँ होने इतनी हवा में,
क्या पता चलता है,
हवा में मच्छर कहाँ होते हैं यार।
तेरे खून से अट्रैक्ट हो जाए।
कड़वा जय भवानी।
जय श्री गणेश।
ये बर्तन पूरा ना काला हो जाएगा और मम्मी ने गालियाँ देनी है हमको।
बस चल सह लेंगे, आगे नहीं फैले यार बस।
तो आग लगी ना कहीं, और
बस ऐसे चिंबू देंगे ना इस बात का।
कहीं आग ना लग जाए।
देख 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 आगे बढ़ रही है,
हाँ यार इसके ना पानी डालना पड़ेगा यहाँ पे। चाय तो बन चुकी है और यहाँ अपना खाना बनाने की तैयारी हो रही है और चाय पीते हैं।
ये पकड़ना।
अंधेरा हो चुका है बिल्कुल। यहाँ हाइट पे ना चाय पीने का मज़ा ही अलग है ना।
हाँ चाय मस्त
हाँ, और फिलहाल अभी भैया डरे हुए हैं कि यह कहीं आग, यहाँ चीड़ का जंगल है इस तरफ को, उसमें ना लग जाए। डर तो लगता ही है थोड़ा।
यार, गलती से अगर एक चिंपू भी चला गया ना और वो सिलक गया तो बस
डर तो लगता ही है थोड़ा, पर थोड़ा हमने यहाँ पे साफ भी कर दिया था। प्रोटेक्शन तो फुल है पर पता नहीं लगता है। और अभी प्याज डल गए हैं। आज हम कढ़ाई पनीर बना रहे हैं। कढ़ाई तो है नहीं, डब्बा है, डब्बा पनीर बना रहे हैं फिर, है ना।
डब्बा पनीर बनेगा और चावल साथ।
हाँ, डब्बा पनीर और चावल बनाएंगे।
कढ़ाई पनीर ही है, डब्बा पनीर क्या मतलब।
हाँ मतलब कढ़ाई।
तो यहाँ दीक्षु पनीर लगा काटने, Akshay बना रहा है।
अंधेरा एकदम हो गया यार, पता ही नहीं लगा है ना।
अंधेरा सूरज के बाद एकदम ही चला जाता है, जैसे ही सूरज ढलता है वैसे ही अंधेरा। डर इस बात का है यहाँ पे हवा चली है और हवा अपने साथ इधर उधर ना लेके जाए चिंगारियाँ बस।
इसमें हम ग्रेवी लेके आए थे तो ये पूरी फ्रोज़न है, थोड़ी हमने फ्रिज में रख दी थी। और सबसे बड़ी बात, हम मसाला लाना भूल गए, मिर्च वगैरह। तो जो ग्रेवी में मिर्चें बस थोड़ा बहुत डाला था, उतने में ही गुजारा करना पड़ेगा। होता पकता है पहले यार। हाँ, नमक मिर्च की तो इतनी दिक्कत है नहीं, थोड़ा लाइट है
है नहीं, चल लाइट तो कोई दिक्कत नहीं है इस टाइम, तो ऐसा कि काम चल जाए बस।
पर दिक्कत नहीं है ऐसा कुछ भी।
<laughs>
हाँ, फर्स्ट टाइम है हमारा तो काफ़ी दिक्कत भी आ रही है हमको।
ये first night out है।
हाँ, Camping फर्स्ट टाइम कर रहे हैं हम। पर मौसम ठीक है आज, हवा नहीं चल रही है यहाँ पे, जबकि ये वाला पॉइंट बहुत ज़्यादा हवा वाला है।
हाँ हवा वाला है।
अभी चावल भी रहे हैं यार पकाने के लिए, और अंधेरा ऐसा हो गया है कि रात के 10-11 बज चुके हैं।
और टाइम अभी देख रहे हो आप सिर्फ 7:87।
87, 7:87, वाह।
अरे उल्टा बोल दिया मैंने।
7।
<laughs> 7:37, 7:30 हुए उन्हें भी।
हाँ अभी 7:30 के आसपास टाइम है।
हाँ
वैसे यहाँ पे जानवर वगैरह का डर तो है नहीं है?
यहाँ नीचे यहीं से क्रॉस होता है,
हाँ, क्रॉसिंग पॉइंट तो यही है, पर वैसे जहाँ पे लोग होते हैं ज़्यादा, आग जली होती है वहाँ पे आता नहीं है।
रोज
लाइट के आसपास आएगा नहीं।
हाँ, आता नहीं है। अगर तुम्हारे पास जैसे कोई डॉग, हाँ, अब उसको कढ़ाई पनीर खिलाएंगे, फिर उसको वेज खाना।
आएगा तो बैठ के शाही पनीर खिला देंगे। शाही नहीं सॉरी कढ़ाई पनीर।
पहले वो कढ़ाई पनीर खाएगा फिर हमको खाएगा।
ऊपर पानी इतना ही है कि और बोतल भी है अभी।
एक बोतल है यार पानी की बस,
एक बोतल और बची है बस, हो जाएगा। पर यार उसके लिए कम ना हो।
सुबह चाय के लिए
हाँ, चावल के लिए।
चावल भी बनाने हैं, खाना खा के हाथ भी धोने हैं।
हाँ,
कम हो जाना है पानी।
दो बोतल लानी चाहिए थी मेरे को।
बोतल तो हम भी दो लाए थे पर कुछ।
ये अपना पनीर तैयार हो चुका है,
Paneer is ready guys.
finally Paneer तैयार हो गया है।
पानी तो नहीं डालना है इसमें थोड़ा।
थोड़ा सा डालेंगे भी,
मम्मी ने ना बर्तन देख के तो पकड़ी तगड़ी गालियाँ मारनी है।
हमको ही धोने पड़ेंगे ये।
चलो करेंगे भाई।
तो अभी अपना खाना बन चुका है, ये चावल और हमारी ये सब्जी कढ़ाई पनीर।
छोटे छोटे लाइए दीक्षु।
तो बस अब खाते हैं टाइम से। ये आग को हमने पूरा कवर कर दिया, इसको और अच्छे से बुझाएंगे भी, बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेंगे। और वो सामने सराहा दिख रहा है अपना होम टाउन।
तो हमारा खाना रेडी है और ये रहा हमारा चावल एंड है।
यार इसमें थोड़ा पानी रहेगा थोड़ा,
चल थोड़ा मैनेज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा फर्स्ट टाइम था, हमने
वो हर कुछ आ रही है चावल की यार।
एक्चुअली में खाना जो हम चावल बनाते हैं वो कुकर में बनाते हैं, प्रेशर कुकर में। ये खुले चावल पहली बार बनाया तो थोड़ा इतना आइडिया नहीं था हमें।
हेलो,
यार मज़ा बहुत आ रहा है अभी तक ना, हर कुछ ही इंजॉय हो।
अरे हाँ आपने आना तूने
एक जो यहाँ पे हवा चल रही है ना, तो बहुत अच्छा है। तो यहाँ बैठ के हम खाना खाएंगे पूरे मस्त उसमें।
आ जाओ।
यहाँ बैठते हैं
हाँ यहाँ बैठेंगे। तो एक्चुअली हमारे पास ये चार्जिंग वाला बल्ब है जो हमने घर से उठाया था, किचन से निकाल के लाया हूँ मैं। बट इसके साथ प्रॉब्लम एक है कि अगर इसमें कुछ पीछे टच होना चाहिए तभी जलता है ये। तो अब हमें कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा।
और आ जाओ फिर डिनर कर।
तो ये रहा हमारा डिनर टाइम।
तो अभी अपना डिनर हो गया है शुरू। कढ़ाई पनीर, चावल और मस्त मौसम, हवा।
यार और कुछ बने हैं, अच्छा बनाया ना?
बहुत सही।
टेस्टी बना है ना
हाँ, मतलब ये एक्सपेक्ट नहीं किया था।
तुम्हारा भाई शेफ है यार।
<laughs> शायद अगर डाल दिया होता तो ज़्यादा हो जाना था।
हाँ। अभी शायद हमारे साथ के लिए कंपनी भी आने वाली है, हमारा भांजा।
तो इसको
अच्छा खाना बनाया भाई,
ले लें यार, Akshay ख़त्म ही करते हैं फिर इसको या तो।
तो अभी अपना डिनर तो हो गया है कंप्लीट।
प्रोफेशनल कुक
भाई अल्टीमेट डिनर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस डिनर के लिए।
यार मेरा क्या धन्यवाद यार, सबने मिलके किया है हमने।
हमारे भैया, प्रोफेशनल कुक आते हैं।
तो अब जो भी सामान पड़ा है उसको उठाने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है क्योंकि लाइट कम है हमारे पास, पर उठाना तो पड़ेगा, पूरा समेटना पड़ेगा। और यहाँ पे हाँ
इसको समेटते हैं और उसके बाद थोड़ा चिल करेंगे। तो अभी हम लोग बस जस्ट इंजॉय कर रहे हैं। इतना अच्छा यहाँ पे वेदर है ना कि मतलब टेंट में जाने का मन ही नहीं कर रहा अभी फ़िलहाल।
वो सामने अपना टेंट है वहाँ पे, और फोन शूट कर रहे हैं।
वहाँ फ़ोन से शूट कर रहे हैं, कैमरे कुमरे तो है नहीं अपने पास अभी।
और उस तरह दिखता है अपना होम टाउन वहाँ सामने पहाड़ दिख रहा है बीच में।
ये बिल्कुल सामने सराहा दिख रहा है। हाँ हाँ, लाइट्स बड़ी अच्छी दिख रही है।
अभी अपना एक और भांजा आ रहा है यार, एक हाँ एक ही भांजा आ रहा है।
एक और भांजा नहीं, एक ही भांजा है। <laughs>
तो और यार फ्लैश मुंह पे लग रही है, पर क्या करें, फिर अंधेरा ही है अगर ये भी ना चलाए।
लेके आ
हाँ, ये खाने पीने का इंतजाम मंगा रहा है दीक्षु।
का फ्रेंड भी है, फैमिली मतलब अपना रिश्तेदार भी है।
चिप्स, लेके आ, लेके आ
क्या क्या मंगा रहा है दीक्षु?
अंकल चिप्स ला, अंकल चिप्स।
अंकल चिप्स लेके आ चल।
अंकल चिप्स और पार्ले जी।
पार्ले जी
अभी थोड़ा नीचे जा रहे हैं, अपना भांजा सन्नी आ रहा है तो उसको लेने जा रहे हैं थोड़ा नीचे। दिख रहा है सन्नी को?
हाँ हाँ, टोस्ट तो दिखना अच्छे से उसका ये
ये नीचे टॉर्च दिख रही है ना, ये वाली है टॉर्च। काफ़ी नीचे है यार वैसे ना। हाँ
मजा आ रहा है इस पे।
बहुत ज़्यादा यार, ये बचा लो ना। कैसा है सन्नी?
उनके बाद कोई दिक्कत है?
<laughs> नमस्ते नमस्ते, ठीक है।
ठीक है, Thank you.
आंखों में ना फ्लैश पड़ रही है तेरे भी <laughs> सबके।
चल
यहाँ से इजी यार ऊपर को ना। हाँ यहाँ से चलो। फिर सन्नी से हमने पानी मंगाया था और सन्नी और भी बहुत कुछ लेके आया है खाने के लिए।
इंग्लिश में है ना।
थोड़ी देर बाहर बैठते हैं और उसके बाद खेलेंगे ताश।
तो अब हम अपने कैंप में आ गए अंदर और अब खेलेंगे यहाँ पे ताश। पर अभी दिक्कत ये हो रही है कि हमारे पास जो बल्ब है इसको ऐसे लगा के ये जल रहा है, तो इसको पकड़ के तो ऐसे खेल नहीं सकते हम। तो कोई ढूंढ रहे कुछ तार वगैरह मिल जाए। तो फाइनली जुगाड़ लगा के हमारा बल्ब जल चुका है। अब हम शांति से ताश खेल पाएंगे।
गेम बोर्ड
क्यों?
घर में भी दिखाना
ये लगेगा जुआरी बैठे।
अरे इसका कुछ नहीं होता है, ये तो दिमाग वाली गेम है ना। हाँ इसके नीचे डाल देंगे ना यहाँ पे। तो यार बाहर तो बारिश होगी है शुरू, बाहर तो बारिश होगी है शुरू।
हाँ
ताश पे फोकस किया जाए फिर से। हाँ तो अभी पहली गेम हम मैं और दीक्षु जीत चुके हैं।
तो हम ही
मेरी और दीक्षु की टीम है, भैया और सन्नी की टीम है।
हाँ
तो ये वाली टीम हार चुकी है और हम दोनों जीत चुके हैं भाई।
हमने मारना है,
हाँ
अगली गेम जीतेंगे हम।
हार के जीतने वाले
हाँ अगली गेम।
उम्मीद पे दुनिया कायम है।
<laughs> तो ये वाला,
वही बात होती है।
अपनी बारी में
Akshay जीत गए बेटे,
तो इस बार ये वाली टीम जीत गई है।
ये
पिछली बार इनको खोती हो गई थी,
इस बार आपको होगी है।
इस बार तुम्हें हुई है।
हाँ इस बार हाँ।
हम सिर्फ हारे हैं खुद ही।
नहीं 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 भाई, बिल्कुल वही नंबर है, 26 नंबर पूरे नहीं हुए।
आ रहे हैं भाई, हारे हैं तुम 26।
अच्छा सॉरी। तो अभी हम लोग अब यार तूने सारा ही फ्लोर बिगाड़ दिया दीक्षित। तो रात के 11:30 हो चुके हैं और अभी हम लोग टेंट से बाहर निकले हैं। थोड़ा कमर में दर्द हो चुकी थी बैठे बैठे, मैं कहा चलो
आप दोनों तो आराम से बैठे थे, ये और आराम से बैठ के बैठे और हम दोनों कोने में बैठे हुए, मतलब कमर में इनको बैठे हुए, बिल्कुल ऐसे हो गए ना दोनों के दोनों।
<laughs> चलो कोई ना। एक्चुअली में दिक्कत ये है कि ये 2% टेंट है और हम हैं 4% है।
यहाँ पे हम चार पर्सन है यहाँ पे।
<laughs> दिक्कत वो है, अगर हम मतलब 3 या 3+1 होता तो ज़्यादा बेटर रहता।
तो अभी टाइम हुआ है रात के 12 और अभी प्लान कुछ ऐसा बन रहा है कि अब सन्नी जा रहा है अपने घर वापस, क्योंकि सन्नी का घर यहीं पे नीचे है और इस टेंट में हम सिर्फ मुश्किल से 3 ही आ पाएंगे। तो अभी सन्नी को नीचे छोड़ के आते हैं।
ठीक है सनी, आराम से जाना, बाय बाय। तो चलो वापसी की ओर, आराम से आराम से।
चलो।
अरे भैया भैया
Good morning everybody. तो अभी टाइम हुआ सुबह के 5 और हवा चल रही है बहुत ज़्यादा तेज़, बहुत से ज़्यादा बहुत तेज़ हवा चल रही है। तो अभी अंदर टेंट में सोना मुश्किल हो गया था, उसकी शोर से हवा के फट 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 फट। 3 बजे के बाद ही आई थी नींद थोड़ी बहुत, वो भी 1 घंटे कुछ। तो अभी उठ गए, अभी चाय भी नहीं बना सकते यहाँ पे क्योंकि हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही है, तो आग लगने का डर है, इसलिए चाय भी नहीं बना सकते। फिर कैसी रही रात?
बस रात बहुत ख़तरनाक थी, मतलब हवा बहुत ज़्यादा चल रही थी जिसकी वजह से टेंट में आवाज़ें, मतलब हवा की आवाज़ें ही सुन रही थी और सो नहीं पाया ढंग से।
हाँ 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 हाँ, बहुत तेज़ हवा चल रही है यहाँ पे।
और ये एक्सपीरियंस है एक्चुअली आगे के लिए हमें कि कभी भी अगर ऐसी जगह दिखती है जहाँ हवा होती है तो वहाँ ओट में आप टेंट लगा लो।
कैसा रहा दीक्षु एक्सपीरियंस?
मजेदार।
मज़ेदार।
नींद आई?
<laughs> नींद भी आई नहीं?
नींद नहीं आई अच्छे से, नींद नहीं आई अच्छे से,
हाँ नींद तो आई नहीं यार, हवा ही बहुत ज़्यादा चली हुई थी ना।
बहुत तेज थी।
तो अभी हम सब उठ चुके हैं और अब निकलेंगे थोड़ी देर में घर, यहाँ से घर की ओर, because हैं हाँ पैकिंग करते हैं।
packing करते हैं, पैकिंग करते हुए काम,
वैसे तो सोचा था चाय पियेंगे सुबह से यहाँ पे, बट हवा भी बहुत ज़्यादा है और हमारे पास पानी भी नहीं बचा है।
पर हवा ही बहुत ज़्यादा है।
तो हम बहुत ज़्यादा दूर नहीं आए थे सराह से, हम बस थोड़ा ही दूर आए थे। ये देखो, ये है सामने अपना सराह, ये कॉलेज और सराह, और ये हम पहाड़ी पे।
तो भी अपनी पैकिंग तो होगी पूरी कंप्लीट, अब चलते हैं घर की ओर। तो चलते हैं फिर। धूप भी आ गई है थोड़ी थोड़ी, वैसे तो बादल है आज। ये इन्होंने मेरे लिए रख दिया है बर्तन वगैरह।
भाई हम भी पैक्ड हैं पूरे यार।
हाँ हाँ हाँ, ज़्यादा उठाया तुम दोनों ने।
और ये वाली जगह काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी है ये वाला जंगल। तो इधर सामने हमने गाड़ी पार्क करी थी और यहाँ से गए थे हम ऊपर के लिए। यहाँ तो बिल्कुल हवा नहीं है यार, है ना।
पीछे पीछे का।
तो यहाँ से आगे अब दीक्षु जा रहा है घर, हम अपने दूसरे घर, और हम जा रहे हैं घर। तो ठीक है Dikshu, bye bye
ठीक है, बाय।
bye Dikshu.